हरिओम, आप लोगों को maya graphics में स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को क्रिएटिव कप के बारे में बताने जा रहा हूँ। पहले आप क्या कर लो, एक कंट्रोल पकड़ के सर्कल ले लेना, बाद में इसमें एक ओवल ड्रॉ कर लेना। इसको इसको दोनों को सिलेक्ट करके सी बोल दो। सी बोले तो विड्थ में सेंटर होता है, तो कंट्रोल के साथ इसको थोड़ा ऊपर ले लो, यानी दोनों ये दोनों तरफ से इस सर्कल को बाइसेक्ट करना चाहिए। तो भी दोनों को सिलेक्ट करके ट्रिम बोल दो। ट्रिम बोल के अभी अभी देखो दोनों सेपरेट हुआ है। सो अभी इसको राइट क्लिक करके ब्रेक कर देना और इसमें कंट्रोल के भी आप बोल सकते हो। एक बार बाहर क्लिक करके इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देना। अभी जो ये जो सर्कल है इसको कंट्रोल पकड़ के नीचे की तरफ ले लो, राइट क्लिक करके डुप्लीकेट हो जाता है। अगर मैं इसको अभी कलर दिया तो ये क्या है, ऊपर की तरफ है। इसको मैं शिफ्ट और पेज डाउन करता हूँ तो नीचे जाएगा। सो बाद में अगर ये कलर नहीं चाहिए अभी तो मैं इसको लेफ्ट क्लिक करके क्रॉस मार्क में निकाल देता हूँ। ओके, अभी इसका हैंडल करना है तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक कंट्रोल पकड़ के ऐसे एक सर्कल ले लो, लेके इसको सर्कल और एक, एक क्या है इसके अंदर डुप्लीकेट कर लो राइट क्लिक करके। बाद में इसको दोनों सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करना है। अभी इसको दूसरी बार आप क्लिक करेंगे तो रोटेशन आता है। दूसरी बार जब हम क्लिक करते हैं तो थोड़ा टाइम इंटरवल देके क्लिक करना है, तब ये आता है। बाद में इसको ऐसे स्क्यू कर लेना। स्क्यू करने के बाद थोड़ा इसको छोटा कर लेना। छोटा करके इस तरफ लाके ऐसे रख देता हूँ। बाद में इसको जो कप का जो बेस है उसके साथ शिफ्ट पकड़ के सिलेक्ट करना है और वेल्ड करना है। वेल्ड करने के साथ ही ये आपका कप रेडी हो गया। अभी हमको क्या है और थोड़ा इसको थोड़ा क्रिएटिव करने के लिए मैं क्या करता हूँ, अभी इसमें आर्टिस्टिक मीडिया टूल में आता हूँ। इसके अंदर क्या है, आपको ब्रश करके इधर ये है, इसको एक्टिव करना, तो नंबर ऑफ इधर ब्रश वेराइटीज आपको मिल जाएंगे। इसमें मैं कैलीग्राफी में आता हूँ। इसके अंदर बहुत सारे ये है, ऐसे स्ट्रोक्स है, कौन सा भी स्ट्रोक आप दे दो। उस स्ट्रोक में जाने से पहले इस कप को सिलेक्ट कर लेना। बाद में इधर आके आप क्या करो, कौन सा भी स्ट्रोक आपको जो चाहिए वो स्ट्रोक आप दे देना, तो ले लेता है वो। और ये क्या है, थोड़ा क्रिएटिव भी लगता है। हाँ, अलग अलग ऐसे दे के आप चेक कर लेना, थोड़ा थोड़ा डिफरेंट वे में लगता है। अगर इसका थिकनेस आपको थोड़ा ज़्यादा या कम करना है तो इधर आके आप इसका साइज़ भी ज़्यादा कम कर सकते हैं आप। ओके, ये थोड़ा कम हो गया, थिकनेस उसका कम हो गया। ओके, ऐसे आप क्या है क्रिएटिव वर्क इसमें बना सकते हैं।
ओके, परे अगर कुछ आपको परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। आ, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।